Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, आज मैं Physical Education के Uttarakhand LT ग्रेड 2018 का जो पेपर है उसको सॉल्व करा रही हूँ, जिसमें से आपका 100 क्वेश्चन था। यहाँ पे आप देख सकते हैं 100 क्वेश्चन और 2 घंटे समय, जिसमें से 30 क्वेश्चन आपका शिक्षण कला से, आर्ट ऑफ टीचिंग से एंड 70 क्वेश्चन आपका Physical Education से है। बट जो मैं कल, अ, वीडियो में आपको बताई थी सिलेबस, तो बहुत सारे लोग कह रहे थे ये ओल्ड सिलेबस है। तो दोस्तों, जो भी आपका नया सिलेबस है, मैं, मुझे वो मिल नहीं रहा है। आप Telegram channel पर उसे सेंड कर दीजिए प्लीज़, मैं उसी के अकॉर्डिंग वीडियो बनाऊंगी। तो आज ये है 2018 का LT ग्रेड का जो क्वेश्चन आया था उसको मैं सॉल्व करा रही हूँ। तो मैं केवल Physical Education पर ध्यान दूंगी। तो यहाँ पे मैं Physical Education क्वेश्चन नंबर 31 से मैं सॉल्व करा रही हूँ। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 31 है, ठीक है दोस्तों। जैसा कि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप जान ही रहे हैं कि क्वेश्चंस का जो पैटर्न है धीरे-धीरे बदल रहा है। आप अच्छे से गहराई से पढ़ेंगे तभी क्वेश्चंस का आंसर दे पाएंगे। तो बा-, बड़ी बात नहीं है, आप बस थ्योरी अच्छे से पढ़िए एंड प्रैक्टिस करिए। चाहे अगर आपको आता रहेगा, चाहे वो वन लाइनर क्वेश्चन पूछे, चाहे 4 ऑप्शन वाला पूछे, 5 ऑप्शन वाला पूछे, चाहे वो स्टेटमेंट बेस पे पूछे, लेकिन अब आपको यदि अच्छे से पढ़े हुए हैं तो क्वेश्चन का आंसर आप समझ के दे ही देंगे। तो अब बस आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, बहाने बनाने की नहीं। तो क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे 31 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे, अ, 31 से पहले 30 क्वेश्चन आपका आर्ट ऑफ टीचिंग से था। तो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। ये किस प्रकार के उत्तोलक में भार जो है बल तथा आलंब के बीच में होता है। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बताई थी कि एफ ए आर 312, ठीक है। तो जो हमारा उत्तोलक होता है एक्सिस, फोर्स एंड रेसिस्टेंस यानी भार, तीन चीजें होती है। यहाँ पे क्या पूछा है, तो फर्स्ट प्रकार के उत्तोलक में जो एक्सिस होता है बीच में होता है, सेकेंड प्रकार के उत्तोलक में भार यानी रेसिस्टेंस बीच में होता है, एंड थर्ड प्रकार के लीवर में फोर्स यानी कि बल बीच में होता है। तो यहाँ पे पूछा है कि किस प्रकार के उत्तोलक में भार यानी रेसिस्टेंस जो है बल और आलम्ब यानी कि फलक्रम के बीच होता है। तो यहाँ पे कौन होता है, भार बीच में होगा तो सेकेंड प्रकार का लीवर होगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है दोस्तों। यहाँ पे इंग्लिश हिंदी दोनों साथ साथ दिख रहा है, तो आप देख सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सत्तर क्वेश्चन इस वीडियो में हल करा रही हूँ, वीडियो लंबा हो जाएगा फिर भी आप धैर्य बना के देखिएगा, अगर भागेंगे तो सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। एकदम आप धैर्य बना के किसी भी चीज़ को देखना आरंभ कीजिए। दोस्तों क्वेश्चन है, एक परिप्रेक्ष्य एक प्रक्षेप्य द्वारा अपने प्रक्षेप वक्र की चोटी तक पहुंचने के लिए लगे समय को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों जैसे कि आप एक प्रक्षेप कर रहे हैं, इसको ट्रेजेक्टरी के अंतर्गत रखा जाता है। ट्रेजेक्टरी क्या होता है कि किसी भी वस्तु को या प्रोजेक्टाइल जो होता है, प्रक्षेपण होता है कि shot put, javelin throw, discus throw आदि को किस कोण पर या एंगल पर फेंका जाए वो अधिकतम दूरी तय करे। यदि किसी वस्तु को पैंतालीस अंश के कोण पर फेंका जाता है तो अधिकतम दूरी तय करती है, अगर नब्बे अंश के कोण पर फेंका जाता है तो कोई भी दूरी तय नहीं करती। और दोस्तों इसमें एक रेंज होता है, यानी प्रक्षेपण में प्रारंभिक दूरी तथा अंतिम दूरी के बीच की दूरी को हम रेंज कहते हैं। यहाँ पे हम जैसे कि हम कोई वस्तु फेंक रहे हैं, ठीक है, यहाँ से कोई वस्तु हम फेंक रहे हैं, यहाँ पे हम इस पथ को हम ट्रेजेक्टरी पथ या पैराबोला भी कहते हैं। तो यहाँ पे जो प्रक्षेपक की चोटी तक यहाँ पे पहुँचने, ये चोटी हो गया, यहाँ तक पहुँचने में जो समय लगता है उसको असेंट टाइम कहते हैं, ठीक है। और फिर असेंट चोटी से फिर नीचे उतरते समय जब वस्तु नीचे की ओर जाती है तो इधर आएगी तो ये डिसेंट टाइम कहलाएगी। क्या कहलाएगी? डिसेंट टाइम। तो यहाँ पे पूछा गया है कि एक प्रक्षेप द्वारा अपने प्रक्षेप वक्र की चोटी तक पहुँचने के लिए जो समय लगता है उसे हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे हम कहते हैं एसेंट टाइम। क्या कहते हैं? Ascent time. Option number B यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, ओबी शब्द संबंधित है। तो दोस्तों यहाँ पे ओबी शब्द जो है जो है वह जूडो खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, ब्रैडी वॉलीबॉल परीक्षण के घटक हैं। तो दोस्तों वॉलीबॉल स्किल टेस्ट के अंतर्गत मैं टेस्ट मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन के अंतर्गत सभी प्रकार के स्किल टेस्ट के बारे में डिटेल में बताया हुआ है। वॉलीबॉल के अंतर्गत दो टेस्ट मुख्य रूप से आते हैं, जैसे कि Russell Lange volleyball test and Brady volleyball test. Russell Lange volleyball test 1940 में नाओमी रसल तथा एलिजाबेथ लैंज ने बनाया था, जिसमें दो आइटम से serving test and volleying test. जबकि ब्रेडी वॉलीबॉल टेस्ट जो है 1945 में जॉर्ज एफ ब्रेडी ने बनाया था और कॉलेज के पुरुष छात्रों के लिए, जिसमें केवल बॉलिंग क्षमता मापना था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको राइट आंसर हो जाएगा ब्रेडी वॉलीबॉल परीक्षण के घटक क्या है, तो बॉलिंग करना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि पुरुषों के लिए हैंडबॉल का भार कितना होता है? तो दोस्तों आप जानते हैं कि पुरुषों के लिए हैंडबॉल का जो भार होता है 425 से 475 ग्राम होता है एंड महिलाओं के लिए 325 से 375 ग्राम। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, हड्डियों की कोमलता को क्या कहते हैं? यहाँ पे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगी, ज़्यादा क्वेश्चन है, सत्तर क्वेश्चन करने में टाइम लगेगा दोस्तों। तो हड्डियों की कोमलता को क्या कहते हैं? सॉफ्टनेस ऑफ बोन्स। तो सॉफ्टनेस ऑफ बोन यानी हड्डियों की कोमलता को ऑस्टियोमलेशिया बोला जाता है दोस्तों। ठीक है, विटामिन डी की कमी से होता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोपोरोसिस दोनों विटामिन डी की कमी से होता है। यहाँ पे एक दिया हुआ है दोस्तों ऑस्टियोब्लास्ट। ऑस्टियोब्लास्ट जो होता है वो जो है अस्थि निर्माण की प्रक्रिया को ऑस्टियोब्लास्ट कहते हैं। ऑस्टियोक्लास्ट जो होता है अस्थि अस्थियों के विघटन की प्रक्रिया को ऑस्टियोक्लास्ट कहते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉडी मास इंडेक्स बीएमआई को दर्शाया जाता है। तो दोस्तों आपका जो भार है आपकी लंबाई के हिसाब से सही है या नहीं, आपके वजन, आपके वसा, आपके मोटापा को मापा जाता है बॉडी मास इंडेक्स से, आप फिट हैं कि नहीं। तो इसको मापने के लिए सूत्र होता है weight in KG upon height in metre square. ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, वेट इन केजी यानी कि भार किग्रा में and height in metre square यानी कि जो हाइट होगी ऊंचाई वो मीटर में होगी। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, क्रिकेट में एसेज क्या है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया और क्रिकेट के बीच टेस्ट सीरीज हुआ था, जिसमें से जो है इंग्लैंड हार गया था। कुछ ऐसा ही कहानी है दोस्तों, उतना याद नहीं आ रहा है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज को जो है एसेज के नाम से जाना जाता है, जिसमें कुछ पुतला जलाया गया था, उसी राख को एसेज कहा जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, उत्तानन और अधोवर्तन, यानी यहाँ इंग्लिश वर्जन देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। सुपाइनेशन और pronation movements are associated with. तो सुपाइनेशन और प्रोनेशन जो है गतियां संबंधित है किससे दोस्तों? तो ये रेडियस हड्डी जो है अल्ना पर खिसकती है, जिससे सुपाइनेशन और प्रोनेशन गति होता है। यहाँ पे रेडियस और अल्ना संधि से आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। जिसके सुपाइनेशन क्या होता है, जिसमें हम पीठ के बल लेटते हैं, हमारी हथेलियां आसमान की ओर फेस करती है। और प्रोनेशन क्या होता है, हम पेट की तरफ लेटते हैं और हथेलियां जमीन की तरफ फेस होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दाब के अंतर को क्या कहते हैं? तो दोस्तों सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दाब के अंतर को पल्स प्रेशर यानी नाली नाड़ी दाब कहा जाता है, याद रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्वर्ड स्टेप टेस्ट यानी कि का प्रयोग किया जाता है। तो आप जानते हैं दोस्तों यह कार्डियोवैस्कुलर एंडोरेंस को मापने के लिए उन्नीस सौ तिरालीस में ल्यूसीन ब्रुहा ने बनाया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, कार्डियोवैस्कुलर एंडोरेंस यानी कि हृदय की मजबूती मापने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्टर्नोक्लेडोमस्टायड पेशी स्थित है। तो दोस्तों स्टर्नोक्लेडोमस्टायड पेशी जो होती है वो हमारे गर्दन यानी कि नेक पर स्थित होती है। गर्दन पर जो है स्टर्नम के मैनुब्रियम और क्ले, क्लेविकल अस्थि के मध्य में होते हुए टेम्पोरल अस्थि के मस्टाइड प्रोसेस तक जाती है। यह गर्दन की सबसे बड़ी पेशी होती है, याद रखिएगा। स्टर्नोक्लेडोमस्टायड जो है गर्दन की सबसे बड़ी पेशी होती है और गर्दन को फ्लेक्शन एक्सटेंशन करने में मदद करती है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट दोस्तों, world anti doping agency वाडा की स्थापना कब हुई थी? एक क्वेश्चन का आंसर आप सब लोग जानते हैं। इसका 10 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका स्थापना हुआ था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट होगा। स्विट्जरलैंड के लुसाने शहर में हुआ था, जहाँ इसका मुख्यालय है कनाडा मॉन्ट्रियल शहर में। वर्तमान अध्यक्ष जो हैं वो जॉन फाहे हैं। एंड नाडा जो है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी की स्थापना 24 नवंबर 2005 में जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम नई दिल्ली में हुआ था। मुख्यालय नई दिल्ली है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल लाइन तकनीक मुख्य रूप से किस खेल में उपयोग की जाती है? तो दोस्तों गोल लाइन तकनीक जो है वो मुख्य रूप से फुटबॉल में प्रयोग की जाती है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबड्डी प्रतियोगिता में टाइम आउट की संख्या कितनी होती है? जैसे वॉलीबॉल में तीस सेकेंड का दो टाइम आउट प्रत्येक टीम में होता है, उसी प्रकार जो है कबड्डी में भी होता है टाइम आउट तीस सेकेंड का, याद रखिएगा। एंड क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि श्वास नली और भोजन नलिका को ऊतकों के एक छोटे से झुंड द्वारा अलग किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों आप जानते हैं वो होता है आपका एपिग्लोटिस होता है, जो श्वास नली और भोजन नलिका को एक दूसरे से अलग करता है। जब हम खाना खाते हैं तो श्वास नली को बंद कर देता है, जिससे भोजन जो है श्वास नली में न जाने पाए, तो इसे एपिग्लोटिस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि डेकाथलॉन में निम्न में से कौन सी प्रतियोगिता शामिल नहीं है? तो दोस्तों डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन, ट्राइथलॉन, ये कंबाइंड इवेंट के बारे में मैंने एथलेटिक्स के Playlist में जाएंगे तो आप डिटेल में देखेंगे, ट्रिक के साथ ऐसा बताया गया है कि पूरी लाइफ भर नहीं भूलेंगे, एक बार देख लेंगे तो। तो डेकाथलॉन का मैंने ट्रिक बनाया हुआ था कि 100 मीटर का लंबा शर्ट पहन के ऊंची कद से 400 मीटर दौड़ा पहले दिन का। जैसे कि डेकाथलॉन में 10 इवेंट्स होते हैं, पुरुषों के लिए होता है, और पहले दिन 5 इवेंट और दूसरे दिन 5 इवेंट, एंड इसमें कुल 4 ट्रैक इवेंट और 6 फील्ड इवेंट होता है। जिसमें से जो पहला दिन का 5 इवेंट होता है उसमें 100 मीटर दौड़, लंबी कूद, 60 फुट ऊंची कूद, 400 मीटर दौड़ होता है। दूसरे दिन का इवेंट में ट्रिक है 400 मीटर का हर्डल लेकर डिपोजिट 1500 मीटर दौड़ा। यानी दूस-, दूसरे दिन 5 इवेंट्स होते हैं, 110 मीटर बाधा दौड़, discus throw, pole vault, javelin throw और 1500 मीटर दौड़। तो यहाँ पे कौन सी प्रतियोगिता शामिल नहीं है यहाँ पे आपको देखना है। तो यहाँ पे 200 मीटर प्रतियोगिता जो है ये शामिल नहीं है। 200 मीटर प्रतियोगिता जो है वो हेप्टाथलॉन में शामिल है। तो यहाँ पे 47 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48 है कि डायथर्मी एक तरीका है। तो दोस्तों डायथर्मी जो है वो एक विद्युत विद्युत चिकित्सा विधि है जो निष्क्रिय वार्मिंग अप का एक तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49 है कि भाला फेंकने में पुरुषों के लिए भाले की लंबाई निम्न में से कम नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों पुरुषों की भाला की जो वजन होता है 800 ग्राम, महिलाओं के लिए 600 ग्राम, और पुरुषों के लिए भाला की जो लंबाई होती है 260 से 270 सेंटीमीटर एंड महिलाओं के लिए 220 से 230 सेंटीमीटर होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लंबाई निम्न में से कम नहीं होनी चाहिए। तो जब लंबाई होती है 260 से 270 सेंटीमीटर तो कम क्या हो जाएगा कि 260 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 49 का ये हो जाएगा 2.60 मीटर से कम नहीं होना चाहिए और 2.70 मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 है कि अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल फेडरेशन आईबीएफ को स्थापित किया गया था। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बास्केटबॉल फेडरेशन की स्थापना 1932 में किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51 है दोस्तों कि कंकाल मांसपेशियों की किसी भी बीमारी या विकार के लिए इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। तो कंकाल मांसपेशी की किसी भी बीमारी या विकार को जानने के लिए तो वो किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो मायोपैथी शब्द का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट है निम्न में से कौन पेशी गति विज्ञान के पिता जाने जाते हैं? Who among the following known as the father of kinesiology? तो किनसियोलॉजी यानी पेशीय गति विज्ञान के पिता दोस्तों अरस्तु को बोला जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सहनशीलता को निर्धारित करने वाले कारक हैं। तो दोस्तों factors determining the endurance are are. तो दोस्तों एंड्योरेंस यानी सहनशीलता को निर्धारित करने के लिए ऑक्सी अनाक्सी क्षमता यानी एरोबिक अनएरोबिक कैपेसिटी एंड ऊर्जा के स्रोत एंड मनोवैज्ञानिक कारक, ये तीनों जो है निर्धारित करते हैं। तो उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन मदर ऑफ स्पोर्ट्स के अंतर्गत नहीं आता? तो मदर स्पोर्ट्स जो है आपको जिम्नास्टिक को कहा जाता है और क्वीन ऑफ स्पोर्ट्स एथलेटिक को कहा जाता है, लेकिन मदर ऑफ स्पोर्ट्स के अंतर्गत को भी कहीं रखा जाता है एथलेटिक्स, जिम्नास्टिक, स्विमिंग आदि को, बट यहाँ पे एरोबिक्स को नहीं रखा जाता। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा दोस्तों। ये कंफ्यूजन में है क्वेश्चन नंबर चौवन, थोड़ा इसको देखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है इथोमॉइड हड्डी संबंधित है। तो दोस्तों ये इथोमॉइड हड्डी जो है, जो हमारे खोपड़ी की क्रेनियल बोन होती है, आठ होती है, जिसमें frontal, parietal, temporal, occipital, sphenoid and ethmoid होती है। जिसमें से इथेमॉइड जो होती है वो जिसे झरझरास्थि भी कहते हैं, क्रेनियल के फर्श के ऊपरी अगले भाग के साथ ही दीवार तथा नाक की छत को बनाती है। तो यहाँ पे ज़्यादा आंसर हो जाएगा नाक से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छप्पन है कि बैडमिंटन में शटल परीक्षण के लिए धीमे शटल के लिए निशान है। तो दोस्तों यह आपका हो जाएगा पिछली लाइन से 990 मिलीमीटर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर संतावन है कि बैटल डोर किस खेल का प्राचीन नाम है? तो दोस्तों बैटल डोर जो है वह बैडमिंटन का प्राचीन नाम है। नेक्स्ट है कि महिलाओं की 400 मीटर बाधा दौड़ में आखिरी बाधा से समापन लाइन तक की दूरी कितनी होती है? तो दोस्तों महिलाओं की 400 मीटर बाधा दौड़ में महिला पुरुष दोनों के लिए आखिरी बाधा से समापन लाइन की दूरी जो है वो 40 मीटर दूरी होती है। कितना होती है? 40 मीटर दूरी। जबकि यहाँ पे ऑप्शन में कोई नहीं दिया है, एक क्वेश्चन ही गलत पूछा गया है, ठीक है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राउंड रॉबिन टूर्नामेंट को यह भी कहा जाता है। तो दोस्तों लीग टूर्नामेंट को round round robin tournament and burger system आदि नामों से जाना जाता है। और सर्बिया भाषा में इसको बर्गर सिस्टम भी बोलते हैं लीग टूर्नामेंट को। और लीग टूर्नामेंट दो प्रकार का होता है, सिंगल लीग और डबल लीग। सिंगल लीग में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र होता है N N minus one upon two and double league में मैचों की संख्या ज्ञात करने का सूत्र होता है N N minus one. And दोस्तों लीग टूर्नामेंट में फिक्सर जाने की तीन विधियाँ होती है, cycle, tabular and staircase method. जैसा कि आप जानते हैं जो टूर्नामेंट होता है चार प्रकार का होता है, knockout, league, combination and challenge tournament. चारों टूर्नामेंट के बारे में डिटेल में जानने के लिए आप टूर्नामेंट वाले वीडियो को जरूर देखिए, जहाँ पे आपको शॉर्ट में अच्छे से बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूलियस रिमेट कप किस खेल को से संबंधित है? तो आप सबको पता है ये फुटबॉल से रिलेटेड है। फीफा कप को पहले जूलियस रिमेट कप कहा जाता था, फीफा ट्रॉफी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन टेनिस में नेट की केंद्र में ऊंचाई कितनी होती है दोस्तों? तो केंद्र में जो है तीन फीट होती है और केंद्र से किनारे पर साढ़े तीन फीट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त सदा तनिक क्षारीय होता है तथा इसका पीएच मान कितना होता है? तो आपको पता है दोस्तों कि जो है सात से अगर कम है तो अम्लीय होगा और सात से अधिक है तो क्षारीय होगा, यदि सात है तो वह उदासीन होगा। तो अगर क्षारीय है तो सात से अधिक होगा। यहाँ पे रक्त का जो पीएच मान है सात दशमलव तीन पाँच से सात दशमलव चार पाँच तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांस कूद यानी कि पोल वाल्ट में अपराइट्स यानी जो के बीच की दूरी होती है, डिस्टेंस बिटवीन जो अपराइट्स जो है, जो खंभों की दूरी होती है कितनी होती है दोस्तों? बांस कूद यानी कि पोल वाल्ट में दो खंभों के बीच की दूरी जो होती है फोर पॉइंट थ्री जीरो से four point three seven metre होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी किसके द्वारा दान में दी गई थी? तो आप सबको पता है, कहानी सुने होंगे, राजा भूपेंद्र सिंह के द्वारा यह दान में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, निम्न में से कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है? तो आपको पता है विटामिन बी, सी और एच, ठीक है, विटामिन बी, सी और एच ये तीनों पानी में घुलनशील है। उसके अलावा ए डी ई के, ठीक है, ए डी ई के जो है ये दोनों क्या हैं, ए डी ई के आपका वसा में घुलनशील है। तो पानी में घुलनशील विटामिन कौन है? बी, सी और एच। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। और जो कीड़ा है, कीड़ा के ई डी ए दोस्तों, के ई डी ए कीड़ा, ये आपका वसा में घुलनशील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायपर्स चिकित्सा में चोटिल क्षेत्र पर तरंगों की प्रवेश क्षमता कितनी होती है? तो दोस्तों ये डायपर्स चिकित्सा भी विद्युत चिकित्सा विधि है, जिसमें तरंगों की जो है प्रवेश क्षमता जो होती है वह होती है आपका पंद्रह से बीस सेंटीमीटर गहराई तक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सड़सठ है कि श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो दोस्तों व्हाइट ब्लड सेल्स जो है जीवन काल चार से सात दिन, कहीं सात से दस दिन, कहीं तीन से पाँच दिन ऐसे मिलता है हर जगह। तो यहाँ पे जो चारों ऑप्शन दिया है उसमें सबसे बेस्ट ऑप्शन है चार से सात दिन। श्वेत रक्त कणिकाएं जो है हमारे शरीर में इम्यूनिटी पावर या जीवाणुओं से हमारे शरीर की रक्षा करती हैं, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा तल यानी कि जो प्लेन होता है शरीर को ऊपरी तथा निचले भागों में विभाजित करती हैं? तीन प्लेन होते हैं, सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल। जो सेजिटल होती है शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटती है और गति आगे पीछे होती है, जैसे flexion, extension movement. Frontal plane जो है शरीर को आगे पीछे बांटती है और जो गति होता है दाएं बाएं होती है, जैसे एबडक्शन, एडक्शन। और तीसरा होता है हॉरिजॉन्टल प्लेन, जिसे ट्रांसवर्स प्लेन भी कहते हैं, जो शरीर को ऊपर नीचे भागों में बांटती है। तो यहाँ पे आपका ट्रांसवर्स प्लेन आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Next question है, प्राचीन यूनान में अगाग किसे कहा जाता था? तो प्राचीन यूनान में दोस्तों जो औपचारिक शिक्षा प्रणाली होती थी उसको अगाग कहा जाता था और उसके कर्ता धर्ता को पैडोनोमस कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइबेक्स मशीन किस सिद्धांत पर आधारित है? यहाँ पे इंग्लिश वर्जन देखेंगे। Cybex machine is based on the principle of the isotonic, isometric, isokinetic. तो दोस्तों आप जानते हैं कि जो मशीनों द्वारा किया जाता है वो अक्सर समगतिक यानी कि आइसोकाइनेटिक स्ट्रेंथ के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पे आइसोकाइनेटिक आपका राइट आंसर हो जाएगा, जिसकी खोज उन्नीस सौ अड़सठ में जेम्स ब्राइन ने किया था। ये अक्सर पानी वाले खेलों जैसे कि रोइंग, तैराकी आदि में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेफ्रॉन इकाई है। तो दोस्तों नेफ्रॉन जो है यूनिट है, इकाई है वृक्क की यानी किडनी की, ठीक है, जिसमें जो है मूत्र का निर्माण होता है और मूत्र छन नेफ्रॉन की जो बोमेन सैम्पुट होता है ग्लोमेरुलस, उसी में जो है वो छन फिल्टर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रचुर मात्रा में रक्त स्राव के लिए इस शब्द का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों ये हेमरेज जो होता है उसके लिए प्रयोग किया जाता है, जिसमें प्रचुर मात्रा में रक्त स्राव हो जाता है और जो है जैसे ब्रेन हेमरेज हो जाता है, नसें फट जाती हैं, तो इसे हेमरेज के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है YMCA college of physical education Madras Chennai के प्रथम आचार्य कौन थे? तो आप सबको पता है 1920 चेन्नई मद्रास में हैरी क्रोबक अमेरिका से आए हुए जो विशेषज्ञ थे उन्होंने स्थापित किया था और इसके प्रथम विशेषज्ञ भी बने थे, आचार्य भी बने थे H C Buck. Option number D यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक राहत कार्यकर्ता द्वारा एक वयस्क को सीपीआर छाती पर दबाव किस दर पर प्रति मिनट दिया जाता है? तो यहाँ पे कार्डियो पल्मोनरी रिससिटेशन सीपीआर का फुल फॉर्म होगा, जो प्रति मिनट कितना स्पीड से दिया जाता है, 100 बार प्रति मिनट की दर से छाती पर थपथपाया जाता है। जो व्यक्ति सांस नहीं ले पा रहा होता है उसको डॉक्टर से ले जाने से पहले थपथपाया जाता है, उसको सीपीआर बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 75 है कि शारीरिक शिक्षा का वह शारीरिक शिक्षा शिक्षा का वह हिस्सा है जो शारीरिक क्रियाकलापों के जरिए व्यक्ति का विकास करता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन है ए आर बोमैन के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन समन्वय का प्रकार नहीं है? तो दोस्तों coordination, what is not a type of coordination. जैसा कि आप जानते हैं जो कोऑर्डिनेशन होता है 7 प्रकार का होता है, जिसको मैंने ट्रिक बताया हुआ था A B C D R R O, जिसमें से adaptation ability, balance ability, coupling ability, differentiation ability, rhythmic ability, reaction ability, orientation ability होता है। तो यहाँ पे क्यूपलिंग एबिलिटी यानी कि युग्मन की योग्यता है, ठीक है, एंड प्रतिक्रिया योग्यता भी है, तालमेल योग्यता यानी कि रिदमिक योग्यता भी है, बट यहाँ पे शॉर्ट ड्यूरेशन मेथड कम अवधि विधि नहीं है, याद रखिएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 77 है कि बैडमिंटन में यदि बिना फाउल किसी फाउल के बैडमिंटन में यदि बिना किसी फाउल के सर्विस दोबारा करनी हो तो उसे क्या कहा जाता है? तो बिना किसी फाउल के सर्विस दोबारा करनी हो तो उसे कहा जाता है लेट शब्द से उसको प्रोनाउंस किया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 78 है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई, यानी कि world health organisation W H O की स्थापना कब हुई थी? 7 अप्रैल 1948 को हुआ था दोस्तों, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विचलन की सबसे अधिक विश्वसनीय माप कौन सी है? The most reliable measure of variability. तो दोस्तों मानक विचलन जो है, स्टैंडर्ड डिविएशन जो है, सबसे विश्वसनीय माप होती है विचलन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के लिए अपेक्षित संतुलित आहार में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन तथा वसा का अनुपात कितना होता है दोस्तों? तो आपको पता है कि इन सबका अनुपात जो होता है फोर वन वन होता है। कितना होता है? फोर वन वन। जैसा कि आप जानते हैं जो हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट प्रतिदिन हम लेते हैं पचपन से संतावन से साठ परसेंट एंड प्रोटीन दस से पंद्रह परसेंट एंड वसा जो है पच्चीस से तीस परसेंट। इस प्रकार तीनों का अनुपात हमारे भोजन में संतुलित आहार में फोर वन वन होता है, यानी चार भाग आपका कार्बोहाइड्रेट रहेगा तो एक एक भाग आपका प्रोटीन और वसा रहेगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राइबोसोम क्या है? दोस्तों आप सबको पता है कि राइबोसोम जो है प्रोटीन निर्माण की फैक्ट्री कहा जाता है, प्रोटीन की फैक्ट्री है ये, इसलिए यहाँ पर राइट आंसर होगा प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम का कोहलर सिद्धांत किसने किससे संबंधित है? तो दोस्तों कोहलर ने थ्योरी दिया था इनसाइट थ्योरी, यानी अंतर्दृष्टि अधिगम, जिन्होंने वहाँ पे आपका एक चिंपैंजी पर प्रयोग किया था और जिनका कहना था कि संपूर्ण परिस्थितियों का अध्ययन करने के बाद निर्णय लेना चाहिए। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Trial error theory जो दिया था आपका थॉर्नडाइक ने, कंडीशनिंग थ्योरी पावलोव ने और ट्रांसफर ऑफ लर्निंग दिया था थॉर्नडाइक ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 400 मीटर ट्रैक पर स्ट्रैगल निकालने का सूत्र क्या है? तो दोस्तों 400 मीटर जो ट्रैक होता है स्ट्रैगल निकालने का सूत्र जो है W N minus one minus point ten two pi, आपका ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौरासी है, हाइपोकाइनेटिक रोग का कारण है। तो दोस्तों हाइपोकाइनेटिक रोग जो है हमारे हड्डियों और पेशियों की कमजोरी को ही हम हाइपोकाइनेटिक रोग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम में किसे सम्मिलित नहीं करते? तो दोस्तों हम स्वास्थ्य संबंधी अनुदेश यानी कि हेल्थ इंस्ट्रक्शन देंगे, बच्चों को समझाएंगे, हेल्थ सुपरविजन कराएंगे, ठीक है, हेल्थ सर्विस कराएंगे, बट हेल्थ रिसर्च जो है यहाँ पे कार्य नहीं होता। ठीक है, आपका पचासी का हो जाएगा राइट आंसर डी, स्वास्थ्य अनुसंधान यहाँ पे नहीं होता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्टार्च है। यही क्वेश्चन आपके बीपीएससी टीआरई फोर में भी पूछा था कि जो हमारे मांसपेशियों और क्या कहते हैं किडनी लीवर में जो आपका ग्लाइकोजन स्टोर होता है वह किसके रूप में होता है, तो मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड, पॉलीसेक्राइड में। तो दोस्तों वहाँ पे राइट आंसर था पॉलीसेक्राइड, यहाँ भी राइट आंसर होगा आपका पॉलीसेकेराइड्स। ठीक है, यहाँ पे भी राइट आंसर क्या होगा आपका पॉलीसेकेराइड्स। जैसा कि आप जानते हैं जो कार्बोहाइड्रेट है उसको तीन भागों में बांटा गया है, मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड जिसमें शर्करा के एक अणु से मिलकर बना होता है, डाइसेकेराइड शर्करा के दो अणु से मिलकर बना होता है, जो पॉलीसेकेराइड होता है जो जटिल शर्करा होता है वो शर्करा के दो से अधिक अणुओं से मिलकर बना होता है, जिसमें से मोनोसेकेराइड्स के अंतर्गत ग्लूकोज, फ्रक्टोज, ग्लैक्टोज आता है एंड डाइसेकेराइड के अंतर्गत माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज आता है एंड जटिल शर्करा यानी कि पॉलीसेकेराइड्स के अंतर्गत ग्लाइकोजन, स्टार्च, सेलुलोज और काइटिन आता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानिया सचदेवा किस खेल से संबंधित है? तो इस प्रकार का क्वेश्चन भी आया था बीपीएससी टीआरई फोर थ्री में दोस्तों। तो आपका जो है तानिया सचदेवा जो है वो शतरंज से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को पूरा देखते रहिए, बीच में स्किप मत कीजिएगा, धैर्य बना के देखिए। स्पार्टा में खेलों के मैदान को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों स्पार्टा में खेल के मैदान को प्लेटेनिस्टास बोला जाता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नवासी है कि मानक स्विमिंग स्विमिंग पूल की लंबाई कितनी होती है? तो आप सबको पता है मानक स्विमिंग पूल की लंबाई जो है पचास मीटर होता है और चौड़ाई पच्चीस मीटर होता है। नवासी का बी राइट होगा। एंड नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नब्बे है कि जॉन डीवी ने किस दर्शन का प्रतिपादन किया था? तो जानते हैं वो प्रयोगवाद यानी प्राग्मेटिज्म का प्रतिपादन किए थे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट होगा। इसको व्यवहारवाद, प्रयोगवाद और डियोइज्म भी कहा जाता है। एंड प्रकृतिवाद के नेचुरलिज्म संस्थापक थे रूसो, आदर्शवाद आइडियलिज्म के प्लेटो, ठीक है, यथार्थवाद के आपके अरस्तु थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस प्रकार की वसा स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होती है? तो दोस्तों वसा जो है दो प्रकार की होती है, सेचुरेटेड यानी संतृप्त वसा और अनसेचुरेटेड यानी कि असंतृप्त वसा। जो संतृप्त वसा सेचुरेटेड होती है वो 20 डिग्री तापमान पर ठोस अवस्था में होती है और जो अनसेचुरेटेड होती है 20 डिग्री तापमान पर तरल अवस्था में होती है। और जो सेचुरेटेड होती है वह ट्राइग्लिसराइड एंड कार्बन अणु, हाइड्रोजन अणु के साथ संतृप्त होती है, जो हमारे लिए जैसे मीट, पोल्ट्री उत्पाद, डेयरी उत्पाद, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए उतना अच्छा नहीं होता है। जब जबकि अनसेचुरेटेड जो असंतृप्त वसा होता है वो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रित करता है, और जिसमें हमारा अनसेचुरेटेड वसा में या पॉली अनसेचुरेटेड भी कह सकते हैं, अनसेचुरेटेड को असंतृप्त या वसा भी कहते हैं। तो अनसेचुरेटेड फैट जो है दो प्रकार का होता है, मोनो अनसेचुरेटेड और पॉली अनसेचुरेटेड। और जो इसमें आपका omega three fatty acid, omega six fatty fatty acid आता है, जिसमें हमारा बादाम, काजू, मूंगफली, सूरजमुखी आदि आते हैं, जो एच डी एल यानी हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन को अधिक आ, मात्रा होती है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा असंतृप्त वसा यानी कि अनसेचुरेटेड फैट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी खराबी के कारण फुफ्फुस शोफ की स्थिति प्रकट हो जाती है? Pulmonary oedema is due to the failure of, तो किसकी खराबी के कारण होता है दोस्तों? तो जो हमारा जो शुद्ध रक्त को पंप करता है, सबसे ज़्यादा कार्य करता है हमारे हृदय का बायां भाग, जिसमें से बायां हृदय आपका राइट आंसर हो जाएगा। बायां हृदय में शुद्ध रक्त बहता है और जिसके खराबी के कारण फुफ्फुस शोफ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, स्प्रेन चोट है। तो दोस्तों आप जानते हैं स्प्रेनली यानी स्प्रेन जो है लिगामेंट की चोट होती है, जिसे मोच भी माना जाता है, और जो स्ट्रेन होती है जिसे खिंचाव कहा जाता है वो मांसपेशी और टेंडन की चोट होती है। लिगामेंट जो है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ती है, और जो है जो टेंडन यानी कि टेंडन होती है वो कंकाल मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। तो दोस्तों लाइसोसोम को बोला जाता है, एटम बम भी बोला जाता है और डाइजेस्टिव बैग भी बोला जाता है लाइसोसोम के, याद रखिएगा इतने सारे नामों से जाना जाता है। नेक्स्ट है एशियन खेलों का सिद्धांत यानी मोटो यानी वाक्य, आदर्श वाक्य क्या है? दोस्तों एवर ऑनवर्ड, एवर ऑनवर्ड, हमेशा आगे की ओर। क्या है? हमेशा आगे की ओर, ठीक है, याद रखिएगा। एवर फॉरवर्ड नहीं है, एवर ऑनवर्ड है, हमेशा आगे की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मनी में आधुनिक शारीरिक शिक्षा का पिता किसे माना जाता है? तो दोस्तों जर्मनी में आधुनिक शारीरिक शिक्षा का पिता जॉन बर्नार्ड बेसडो का कहा जाता है। एंड जर्मनी में जिम्नास्टिक का पिता गर्ट्स मर्ट्स को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर संतानवे है कि टेबल टेनिस खेल का प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो टेबल टेनिस खेल का प्रारंभ जो है इंग्लैंड में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबल टेनिस चीन का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट है, दो पार्श्विक हड्डियों यानी कि दो पार्श्विक हड्डियों के बीच के कोण जोड़ को कहा जाता है। तो joint between two parietal bones is called. तो दोस्तों यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो हमारा अचल संधि होती है, जैसे संधियाँ ज्वाइंट तीन प्रकार की होती है, अचल संधि, चल संधि और अर्धचल संधि। तो अचल संधि में खोपड़ी के जोड़ को सूचर कहा जाता है और खोपड़ी का जोड़ आता है और दांतों का जोड़ का आता है। तो यहाँ पे जो खोपड़ी का जोड़ होता है सूचर कहा जाता है, जिसमें तीन प्रकार के सूचर होते हैं, सेजिटल सूचर, क्रोनल सूचर और लंबॉइड सूचर। जो सेजिटल सूचर होता है वो पेराइटल हड्डी का जोड़ होता है, जो सबसे बड़ा सूचर होता है। यहाँ पे क्या पूछा है कि दो पार्श्विक यानी पेराइटल हड्डियों के जोड़ को क्या कहा जाता है, तो यहाँ पे सेजिटल सूचर आपका राइट आंसर हो जाएगा। Option number C most important question है और बहुत हार्ड क्वेश्चन है, ये जो अच्छे से नहीं पढ़ा रहेगा नहीं दे पाएगा आंसर। तो यहाँ पे तीन प्रकार के सूचर होते हैं, खोपड़ी के जोड़ को सूचर कहते हैं, अचल संधि कहते हैं, याद रखिएगा। तीन प्रकार के सूचर होते हैं, sagittal suture, coronal suture, lambdoid suture. जो सेजिटल सूचर होता है वो पेराइटल हड्डी का जोड़ होता है, जो सबसे बड़ा सूचर होता है। और जो क्रोनल सूचर होता है वो फ्रंटल हड्डी का जोड़ होता है। एंड जो लंबॉइड सूचर होता है वो पेराइटल हड्डी से जहाँ से ऑसिपिटल हड्डी जुड़ी रहती है वह होता है। ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है कि क्रायोथेरेपी को इस नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों क्रायोथेरेपी को ठंडी चिकित्सा या बर्फ चिकित्सा को क्रायोथेरेपी बोला जाता है। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, option number D. And next question है, लास्ट क्वेश्चन है, एमाइलेज, लाइपेज तथा ट्रिप्सिन एंजाइम उत्पन्न होते हैं। तो दोस्तों यह तो उत्पन्न होता है पैंक्रियाज में यानी अग्नाशय में, और आकर मिलते हैं छोटी आंत के पहले भाग ग्रहण यानी डेडुनम में। तो यहाँ पे अग्नाशय तो दिया नहीं है, इसलिए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ग्रहणी यानी कि डेडुनम। ठीक है। और यहाँ पे जो है एमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है। लाइपेज जो है वो वसा का पाचन करता है, जो पित्त रस के साथ मिलकर के फैटी एसिड ग्लिसरॉल में बदलता है। ट्रिप्सिन जो होता है वो प्रोटीन का पाचन करता है, जो अमाशय से आए हुए प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देता है, पॉलीपेप्टाइड में बदलता है या अमीनो एसिड में। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में सौ सत्तर एम सी के क्वेश्चंस मैंने आपको प्रैक्टिस कराया जो Uttarakhand LT ग्रेड में आया हुआ था, और कोशिश करूँगी 2021 में जो हुआ है उसको भी हल कराने के लिए। और जो आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जब आपको 18 अगस्त का एग्जाम है उससे पहले पूरा कराने के लिए, और जो आपका न्यू सिलेबस है दोस्तों आपके पास अगर होगा तो ज़रूर मुझे Telegram group में भेजने का कष्ट करें, और जिससे मैं उसके अकॉर्डिंग वीडियो बना सकूं। और जैसा कि जानते हैं सिलेबस तो वही होता है Physical Education का सभी जगह। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।